Hey guys, welcome back to my channel Shine with Nikhil में। तो आज हम देखेंगे एक चाइना के दूसरे वंश के बारे में। इससे पहले हम लोगों ने देखा था सांग वंश के बारे में और अब हम देखेंगे चाऊ वंश के बारे में, जो कि एक चाइनीज डायनेस्टी थी। तो इसका शासनकाल 1122 ईसा पूर्व से 225 ईसा पूर्व तक चला था। ठीक है, अब इसका परिचय देखते हैं कि कैसे इस वंश ने अपने आप को प्रगति की ओर ले गए और उन लोगों को कैसी सामाजिक स्थिति थी, अर्थ, उनकी अर्थव्यवस्था कैसी थी और साथ ही साथ उनकी धार्मिक स्थिति और भी कैसे वो लोग बढ़े और कैसे उन लोगों ने चाइना पे अपना वास किया। तो इस सबसे पहले इसका परिचय देखते हैं। चाऊ वंश का शासनकाल चीन में बहुत ही लंबे इतिहास के में सभी राजवंशों की तुलना में सबसे दीर्घकालीन था। ठीक है, और इस वंश के जो शासक हुए वे अपने आप को बहुत ही प्रतिष्ठित मानते थे और अपने आप को वहाँ का सर्वेसर्वा मानते थे। और वहाँ सबसे प्रसिद्ध चाऊ वंश की क्या थी, तो वहाँ की सबसे प्रसिद्ध सांस्कृतिक उपलब्धियाँ थी। इस, इस समय वहाँ पे कह सकते हैं कि सांस्कृतिक युग का स्वर, स्वर्णीय काल था, गोल्डन एज। अब क्या हुआ कि इस संस्कृति में सभी लोग अपने अपने योगदानों को दिए और बहुत सारे संस्थाएँ ऐसी थी जो इस संस्कृतियों को और अपने जो साहित्य थे उनको आगे बढ़ा रही थी। और इसमें क्या हुआ कि उन लोगों ने इस काल में बहुत सारे पुस्तकों का भी निर्माण किया, मतलब अब बहुत सारे चीज़ों का अनोखा अनोखा चीज़ का इस युग में निर्माण हुआ। और इस युग में चीन के सामाजिक तथा राजनीतिक जीवन में भी आधुनिक परिवर्तन आई। मतलब कह सकते हैं कि जितना परिवर्तन सांग युग में नहीं आया था उतना ही परिवर्तन इसमें इस युग में आया था, मतलब उससे ज़्यादा। और ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा कि इस युग में चीनी संस्कृतियों की आधारशिला रखी गई थी। ठीक है, अब इस युग में देख सकते हैं कि 1122 ईसा पूर्व से 225 ईसा पूर्व तक चला था। और इसमें इसको मैंने कहा था शास्त्रीय युग, मतलब क्लासिकल एज, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे ऐसे चीज़ों का, जैसे पुस्तक मैंने बताया कि पुस्तकों का, शिल्प का, साहित्य का ऐसा ऐसा निर्माण हुआ कि इसे इतिहासकारों ने क्लासिकल एज से भी कहा। और इसे एक सामंती युग भी कहते हैं, क्योंकि राजा की सहायता के लिए वहाँ बहुत सारे सामंत हैं। ऐसा सामंत मतलब ये नहीं कि हम जो व्यक्ति के पास जो ज़्यादा पैसा हो, जो प्रभाव में हो, उसे ही सामंत कहेंगे, नहीं। यहाँ पे क्या होगा कि राजा के कोई निकटवर्ती ही परिवार के जन को शासक दे, शासन भार दे, दे, दे दिया जाता था और उसे ही इस टर्म में सामंत कहा गया था। ठीक है, तो I hope कि ये आपको सामंत युग थोड़ा क्लियर हुआ होगा। ठीक है, जैसा कि वहाँ पर एक राजा का शासन होता था और उस राजा को वे लोग कहते थे ईश्वर का पुत्र, सन ऑफ हेवन। वे लोग अपने राजा को ही सर्वेसर्वा मानते थे और वहाँ पर वहाँ के शासक बहुत ही प्रतिष्ठितवान भी होते थे और अपने आदेशों का वे लोग पालन भी बहुत अच्छे से करवाते थे। अब हम देखेंगे कि उनकी राज्य की संरचना क्या हुई, वे लोग कैसे थे, कहाँ बसते थे, उनकी शासन व्यवस्था कैसी रही थी, ठीक है। तो चाऊ वंश वाई नदी के घाटी में रहते थे। कौन सी नदी? वाई नदी की घाटी में। बाद में इस घाटी का नाम हो गया सेंसी प्रांत। क्या हो गया? तो सेंसी प्रोविनेंस कहने लगा। और वो लोग हमेशा अपने आप को एक ही जगह पे रहना चाहते थे, बट क्या होता था कि बहुत सारे बर्बर जातियाँ, एक बर्बर जाति थी जो कि हमेशा आक्रमण कर देती थी और उन्हीं की वजह से उन लोगों को अपने स्थान पे परिवर्तन करते रह, करते रहते थे। चाऊ वंश में शासक के द्वारा शासन किया जाता था, ठीक है, और वे लोग अपनी सीमा का बहुत अच्छे से रक्षा करते थे और माना जा, माना जाता था कि वहाँ पे सैंतीस सम्राटों ने अपने शासन किया था। इस वंश में कितने सम्राटों ने शासन किया था? तो सैंतीस सम्राटों ने। तो और ये पूरा वंश पांच भागों में विभक्त था, ठीक है। पूर्व चाऊ वंश जो जिसे कहते हैं वो पांच भागों में विभक्त था, छोटे छोटे राज्यों में। अब हम उन्हें देखेंगे। वे पांच छोटे छोटे राज्य इस प्रकार थे: चीजो, ठीक है, जो उत्तरी पूर्वी चीन में फैला हुआ था, फिर चाइन या जिसे हम चीन भी कहते हैं जो पश्चिमी चीन में स्थित था, फिर चीन या सीन जो उत्तरी चीन में स्थित था, सुंग जो बीच के मैदानों में फैला हुआ था, और चू जो दक्षिण की ओर वर्तमान छुपे प्रांत में स्थित था, ठीक है। अब इसे हम देखते हैं थोड़ा सा समाज के बारे में कि कैसे उनकी सामाजिक स्थिति थी। माना जाता है कि सांग वंश की तरह ही उनका सामाजिक जीवन था, पर थोड़ा सा डिफरेंस था कि ये लोग सामाजिक स्थिति में सांग वंश से ज़्यादा बेहतर थे। वे लोग सबसे छोटी इकाई वे लोग की परिवार थी। वे लोग ये, ये अपने चाऊ वंश के लोग अपने पूर्वजों को ही सर्वेसर्वा मानते थे। समय समय पर अपने पूर्वजों को बलिदान के रूप में भेंट भी चढ़ाते थे। उनका मानना था कि अपने पूर्वजों को अगर वे खुश रखेंगे तो उनके सारे कार्य पूर्ण हो जाएंगे। इतना ही नहीं कि कृषि में भी वे लोग अपने पूर्वजों से ही दुआ करते थे या फिर मन्नत मांगते थे कि आ, उनकी फसलों को देखभाल करें और आ, दूसरे जानवरों से अपने फसलों को बचाएं, ठीक है। और बहुत सारे कर्मकांड करते थे वो लोग कि अपने पूर्वजों को खुश करने के लिए समय समय पर पूजा भी करते थे ताकि उनके पूर्वज हमेशा उनसे प्रसन्न रहें। समाज में बहुत सारे लोग बसते थे, मगर उनमें से सबसे सर्वश्रेष्ठ होता था उनका शासक जो कि उनका देखभाल करता था। वे लोग मानते थे कि अगर उनका शासक नहीं होगा तो वे वे एक बिना सिर के आदमी हो जाएंगे और वे लोग अपने राजा को ही अपने पूरे क्षमता से और अपने पूरे मन से वो लोग अपने राजा को बहुत अच्छे से मानते थे। वहाँ समाज में स्त्रियों की दशा काफ़ी अच्छी रही थी। सांग युग में भी स्त्रियों की दशा हमें हम लोगों ने देखा था कि बहुत अच्छी थी और चाऊ वंश में भी सेम है कि उन यहाँ की रानियों की दशा अच्छी थी और वे लोग अन्य अन्य राजनीतिक कार्यों में भी अपने हाथ बटाती थी और वहाँ की जो राज की रानी थी, जो शा, शासक की पत्नियाँ होती थी, वे लोग भी बहुत सारे जगहों पर अपना कार्य भी करती थी ताकि अन्य स्त्रियों को भी उनसे कुछ मोटिवेशन मिले और इसी को देखते हुए इतिहासकारों ने निष्कर्ष निकाला कि स्त्रियों की दशा वहाँ पर बहुत ही अच्छी थी। अब देखते हैं इनकी अर्थव्यवस्था कैसे चलती थी, इकोनॉमिकल सिस्टम। अर्थव्यवस्था को इन लोगों ने बहुत अच्छे से संभाला था। जैसे सांग वंश में पशुपालन, कृषि और उद्योग धंधे थे, उसी प्रकार इसमें भी सेम है आपका कृषि, पशुपालन और उद्योग धंधे। कृषि में ये लोग अपने मुख्य उनकी उपजाऊ चीज़ थी बाजरा, चावल आदि, ठीक है। इसमें उन लोगों ने बहुत ही अच्छे से खेती करने का ढंग बनाया था और कुछ कुछ वो लोग मॉडर्न टेक्निक भी अपना रहे थे ताकि उनको खेती के लिए आसानी हो, हो रही थी। चावल उनका सबसे प्रमुख था, ये इतिहासकारों का मानना है। वे लोग सिंचाई के लिए वर्षा का पानी का भी उपयोग करते थे और नदियों का पानी का भी उपयोग करते थे, क्योंकि सिंचाई अगर किसी भी जगह पर अच्छी होगी तो ही फसल अच्छा होगा, ये तो आप लोगों को ही पता है। और इसी की वजह से वे लोग अपने इस चावल और बाजरे की खेती का बहुत भरमार कर सकें। और सेकेंड आते हैं पशुपालन। पशुपालन एक मुख्य अंग था ये लो, इन लोगों के जीवन में, क्योंकि पशुपालन से वे लोग उनको मार कर भी खाते थे, उनका व्यापार भी करते थे और अपनी जीविका को भी चलाते थे। सबसे इम्पोर्टेंट था कि वो लोग अपने खेती के खेती में अपने पशुओं का यूज़ करते थे, क्योंकि खेती में उन्हें हमेशा खेत जोतने के लिए पशुओं की सहायता मिलती थी और वे लोग पशुओं के माध्यम से ही अपने खेतों को जोता करते थे। और बीच-बीच में कभी-कभी महोत्सवों में वे लोग अपने पशुओं को, जो पालतू पशु थे, उनको मारकर खा जाते थे, जैसे कि कुत्ता, भेड़, बकरी हो गया, वे लोगों को आराम से मार के वो लोग आराम से चट कर जाते थे और खा जाते थे। पशुओं का यही एक इम्पोर्टेंट रोल इनके लाइफ में रहा था। अर्थव्यवस्था में उद्योग धंधा बहुत ही उन्नत स्थिति में था इन लोगों का। वे लोग सांग वंश की तरह संगमरमर की चीज़ों का भी व्यापार करते थे, संगमरमर की बटन बनाते थे जो कि कपड़ों में यूज़ होता था और बहुत ही ये लोग आधुनिक तरीके से बनाते थे, जैसे कि बहुत ही बारीक इसमें डिज़ाइनिंग करते थे ताकि उनका जो सुंदरता था बढ़ जाती थी और मार्केट में इसका वैल्यू भी बढ़ जाता था। ये लोग अपने कपड़े का उद्योग भी बहुत अच्छे से चलाते थे। ऐसे इनका अभी भी प्रसिद्ध है वस्त्र, जो कि हम कहते हैं सिल्क, जो रेशम है होता है, अभी भी प्रसिद्ध है कि चाइना का रेशम बहुत ही अच्छा होता है। और वे लोग अपने कपड़े से ही अधिकतर कमाई करते थे और आज भी देखा जाता है कि वे लोग अपने व्यापार के लिए ही प्रसिद्ध है। जैसे कि चाइना आज भी नंबर वन है अपने व्यापार के लिए। कभी देख सकते हैं कि कैसे वे लोग अपने व्यापार को फैलाते हैं और कहीं भी अपने आप को वे लोग इस्टेब्लिश कर लेते हैं। तो इसी के साथ मैं आप लोगों को इस टॉपिक को अंत करना चाहता हूँ। आशा करता हूँ कि आप लोगों को आ, मेरा ये टॉपिक अच्छा समझ में आया होगा और आ, आप लोग इसी तरह मेरे चैनल से जुड़े रहें और कुछ अगर डाउट्स होते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर ये वीडियो को शेयर करें ताकि वे लोग भी कुछ सीख सकें। Thank you.